नमस्कार। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर आजकल सबसे ज्यादा चर्चा के केंद्र में हैं, क्योंकि एक तरफ उनके नेतृत्व में आजाद भारत के सबसे बड़े कृषि सुधारों का दावा किया जा रहा है सरकार की तरफ से, और दूसरी तरफ उन्हीं कृषि सुधारों के खिलाफ दो महीने से देश के कई किसान संगठन देश की राजधानी दिल्ली की सीमा पर बैठे हुए हैं और उन कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ 26 जनवरी को किसान संगठनों ने देश की राजधानी में एक बड़ी ट्रैक्टर परेड निकालने का भी ऐलान कर दिया है, जिसके लिए देश के अलग-अलग हिस्सों से किसान न सिर्फ दिल्ली आ रहे हैं, बल्कि जैसा आपने देखा देश के कुछ और शहरों में जो किसान दिल्ली नहीं आ रहे वो अपने-अपने इलाकों में उनके समर्थन के लिए एकजुट हो रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर खुद मौजूद हैं इस मामले से जुड़े सारे सवालों के जवाब देने के लिए। तोमर जी, आपका स्वागत है आज तक पर। जी, आपका स्वागत है आज तक पर। 11 दौर आपने किसानों के साथ बातचीत की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भरोसा दिया, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भरोसा दिया, गृह मंत्री अमित शाह ने भरोसा दिया, उसके बाद भी किसान संगठन कन्विंस नहीं हुए।
बहुत धन्यवाद।
क्यों, कहां दिक्कत आ गई?
देखिए रोहित जी, भारत सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में किसानों के हितों के प्रति पूरी तरह प्रतिबद्ध है। एक लंबा कालखंड व्यतीत हुआ, जिस कालखंड में देश के चाहने के बावजूद भी कृषि के क्षेत्र में जो सुधार अपेक्षित थे वो संभव नहीं हो पाए। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पिछले दिनों कृषि सुधार बिल लोकसभा और राज्यसभा में लाए गए और वो पारित भी हुए, लागू भी हुए। इसके माध्यम से सरकार की यह कोशिश थी कि किसानी के क्षेत्र में आमूलचूल बदलाव आए, किसान को वाजिब उसके उत्पादन के दाम मिल सके, किसान की फसल को खरीद और बिक्री पर कोई टैक्स न हो, जिससे कि टैक्स का लाभ भी किसान तक पहुँच सके, किसान महँगी फसलों की ओर आकर्षित हो सके, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सके, वैश्विक मानकों के अनुसार खेती कर सके, वह अच्छा उत्पादन करे, अच्छा दाम प्राप्त करे, जिससे किसान की माली हालत सुधरे। इस दृष्टिकोण के आधार पर यह सुधार बिल लाए गए। लेकिन पंजाब विशेष रूप से और उसके साथ हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कुछ जिले, ऐसे इन जिलों में काम करने वाले जो किसान संगठन हैं, उन लोगों ने इन बिलों का विरोध करना आरंभ किया।
और आप देख रहे हैं कि अभी भी आंदोलन चल रहा है, लेकिन सरकार किसानों के प्रति पूरी तरह संवेदनशील है, किसान संगठनों का भी सम्मान करती है और इसलिए भारत सरकार ने आगे बढ़कर किसानों से सम्मानपूर्वक अनेक वार्ताओं के दौर पूरे किए हैं। लेकिन मुझे इस बात का दुख है कि जो किसान संगठन है वो सिर्फ कानून समाप्त करने की बात करते हैं, कानून के लाभ और हानि इस पर विश्लेषण नहीं करते, इस पर चर्चा नहीं करते। इस कारण से चर्चा किसी रास्ते पर नहीं पहुँच सकी है। हम सब लोगों ने चर्चा के दौरान उनकी कठिनाइयों को उनके वक्तव्य में समझा और समझने के बाद उसकी पहचान की। पहचान करने के बाद उनको एक लिखित प्रस्ताव भी संशोधन की दृष्टि से भेजा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उनको वो प्रस्ताव निरस्त करना चाहिए था, क्योंकि वो प्रस्ताव किसान के हित में हो सकते थे, उनकी मांग को पूरा करने वाले हो सकते थे और हम आगे बढ़ सकते थे। लेकिन अभी ये गतिरोध बना हुआ है और चूंकि उनकी तरफ से कोई प्रस्ताव अभी नहीं आया है। परसों जब बातचीत हुई तो मैंने ये कहा कि भाई कई बार बातचीत हो चुकी है और सरकार ने एक के बाद एक अनेक प्रस्ताव आपके समक्ष रखे हैं, लेकिन हम समझ नहीं पा रहे हैं कि आप किस प्रस्ताव पर सहमत होंगे। तो रिपील के अतिरिक्त कोई प्रस्ताव आपके मन में हो तो आप जरूर आइए, तो हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, निर्णय करेंगे और निर्णय को घोषित भी करेंगे।
कुछ कड़वाहट आ गई क्या? ग्यारहवें दौर के पहले आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे दस दौर तक, उसमें आपका तेवर और सुर अलग होता था। आखिरी ग्यारहवें दौर की जो बातचीत हुई उसमें किसान नेताओं ने भी कहा और आपके तेवर देख के भी लगा कि इस बार आपके सुर बदले हुए। सब्र का बांध टूट गया क्या सरकार?
नहीं, मैं, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ। मैं तो कृषि मंत्री भी हूँ और किसान भी हूँ, और इसलिए किसानों के प्रति कोई गुस्सा होना और तेवर अलग होना, इसकी न तो कोई आवश्यकता है और ना ही हमने इस दौरान ज़रूरत महसूस की है। लेकिन कुल मिला के 11 दौर की वार्ता में जब किसान रिपील के विषय को लेकर टस से मस नहीं हो रहे थे, तो एक समय तो ये आना ही था कि हम उनको ये आग्रह करें कि भाई अभी तक हम प्रस्ताव देते रहें, अब आप प्रस्ताव लेके आइए और उस प्रस्ताव पर सरकार विचार करेगी। अगर निर्णय तक हम पहुंचेंगे तो दोनों मिलकर निर्णय को घोषित करेंगे।
लेकिन ग्यारहवें दौर बाद आपने एक तरीके से संकेत दिया कि असल में किसान नहीं, ये कोई और है जो नहीं चाहता कि आंदोलन खत्म हो। कौन है ये नाम तो बताया नहीं आपने।
देखिए दर, देखिए दरअसल क्या है कि सामान्य तौर पर यह बात मैंने इसलिए कही कि अगर किसान हैं और किसान संगठन हैं जिनसे मैं बात कर रहा हूं, तो स्वाभाविक रूप से किसान के हित और अहित में बातचीत होगी और वो लोग उस दिशा में बातचीत करते भी हैं, उस दिशा में दिशा आगे बढ़ती भी है, लेकिन कोई तो अदृश्य ताकत है जो मसले को हल नहीं होने देना चाहती।
कौन है वो अदृश्य ताकत?
वो अदृश्य ताकत अभी आ, मुझे भी दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसी बात है जो आंदोलन समाप्त ना हो इस बात पर बल देती है और हमारी वार्ता को बिगाड़ देती है।
आपकी पार्टी के नेता जगह जगह नाम लेते हैं, आप किसी का नाम ही नहीं लेते। वो कभी कहते हैं कि खालिस्तानी है जो नहीं होने देना चाहते, कभी कहते हैं कि विपक्ष है, कांग्रेस पार्टी है, वो इनको जानबूझ के भड़का रही है, वो खत्म नहीं होने देना चाहती। कभी कहते हैं कि टुकड़े टुकड़े गैंग आके बैठ गया इसके अंदर, वो इसको खत्म नहीं होने देना चाहता। जो आदमी बातचीत कर रहा है वो कह रहा है कि अदृश्य ताकत है।
है।
आपको तो पहले महसूस हो जाना चाहिए था कि इन चार में से कौन है या ये चारों हैं।
देखिए, दरअसल क्या होता है कि मेरे सामने kisan andolan है और मैं चर्चा किसान यूनियन के साथ कर रहा हूं, तो स्वाभाविक रूप से मेरी ये कोशिश है कि kisan andolan समाप्त हो और किसान की जो समस्या यदि कोई सामने आती है तो उसका निराकरण हो। और जब मैं किसान यूनियन से बात कर रहा हूं तो मेरी मान्यता ये है कि मैं किसानों की ही बात कर रहा हूं, किसानों के लिए ही बात कर रहा हूं। बाकी जब किसान यूनियन चर्चा करके जाती है तो दूसरे दिन सुर बदल जाते हैं, तो पता नहीं कौन-कौन सी ताकतें उनको प्रभावित करती हैं। लेकिन मैं तो ईश्वर से यही कामना करता हूं कि सभी यूनियंस सकारात्मक रूप से विचार करें और सरकार ने आगे बढ़कर उनको प्रस्ताव दिए हैं और उन पर विचार करके निर्णय करें और सरकार के साथ मिलकर निर्णय को घोषित करें और आंदोलन की समाप्ति हो और हम सब लोग किसानों के हित में आगे बढ़ सकें।
बातचीत के बाद उनके सुर बदलते हैं तो सरकार की तरफ से भी तो एनआईए के नोटिस चले जाते हैं ना उनको, और एनआईए के नोटिस जब चले जाते हैं तो उनके अंदर एक तरीके का और आक्रोश आता है। किसी नेता के ऊपर इस बात के लिए केस दर्ज हो जाता है कि वो kisan andolan से जुड़ा है, लेकिन पहले कभी किसी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी में रहते हुए उसने कुछ घपले किए हैं, वो अचानक ऐसे समय सामने आते हैं तो लोग जोड़ के देखते हैं ना फिर उन चीजों को भी। क्या ये समझा जाए कि दोनों तरफ से जैसे उनके सुर बदलते हैं वापस जाने के बाद, तो सरकार के भी तेवर बदलते हैं फिर एक राउंड फेल होने के बाद?
नहीं, देखिए, मैं समझता हूं कि किसी भी चीज को किसान आंदोलन से जोड़ना उचित नहीं है, क्योंकि आपने मुझे पूछा तो मैंने नहीं कहा कि कौन सी ताकत है, मैं भी कोई आरोप लगा सकता हूं, लेकिन मैं ये मानता हूं कि हमारा उद्देश्य है किसान की समस्या को हल करना। किसान अगर आंदोलन पर है तो उनके नेताओं से बातचीत करना और रास्ता निकालना। इसी प्रकार से देश में अनेक संस्थाएँ हैं, अनेक राज्य सरकारें हैं, उनकी अपनी जवाबदारियाँ हैं, उनके अपने अधिकार हैं, उन संस्थाओं का कुछ निश्चित उद्देश्य है। अगर वो संस्थाएँ किसी पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई करती हैं, नोटिस देती हैं, फलाना करती हैं, कोई राज्य सरकार में कानून व्यवस्था की स्थिति खड़ी हो रही है, वो राज्य सरकार अगर कोई प्रकरण कायम करती है, कार्रवाई करती है, तो उससे आंदोलन से जोड़ने की उसको आवश्यकता नहीं है। कुल मिला के एक बड़ा मोटा सा रास्ता है। जब लोग बात करते हैं तो सरकारें बात करती हैं, जब लोग आंदोलन करते हैं तो पुलिस उनसे बातचीत करती है। ये तो स्वाभाविक है कि इसमें किसी को बुरा मानना नहीं चाहिए। लेकिन जहाँ तक एनआईए वगैरह का विषय है, इसका कोई आंदोलन से लेना देना नहीं है।
अब आगे की बातचीत के लिए आपने कोई तारीख नहीं दी। किसान अपनी बात पर कायम है कि 26 तारीख को हम अपनी परेड निकालने के लिए तैयारी कर रहे हैं। कोर्ट ने कह दिया कि दिल्ली पुलिस तय कर ले और किसान आपस में बात कर लें कि इनको परमिशन मिलती है कि नहीं मिलती है। इस समय बातचीत का रास्ता है या फिर जैसे आंदोलन करने वालों से निपटा जाता है वो वाला रास्ता पकड़ेगी सरकार?
देखिए, मैंने कहा कि सरकार बातचीत के लिए हमेशा तैयार है और जब पंजाब में किसान रेल की पटरियों पर बैठकर आंदोलन कर रहे थे, हम तब से लगातार चर्चा में हैं। किसान के मान सम्मान की इस चर्चा में हमेशा चिंता की है। इस आंदोलन के दौरान किसान संगठनों की प्रतिष्ठा को किसी भी प्रकार का आघात न लगे, इन मर्यादाओं का पालन भी हमने हमेशा किया है। आमतौर पर जब चर्चाएँ चलती हैं तो किसी आंदोलन की घोषणा नहीं की जाती। चर्चा टूटती है तो नेक्स्ट स्टेप की बात होती है, ये सामान्य तौर पर आंदोलन का तरीका है। लेकिन किसान यूनियन आंदोलन की घोषणा भी करती रही, उनको संपन्न भी करती रही, लेकिन यूनियन के सम्मान में हम लोगों ने कभी आपत्ति नहीं ली है। मैं आज भी इस मत का हूँ और आशावान हूँ कि सरकार के प्रस्ताव यूनियंस के सामने विचाराधीन हैं। वो उन प्रस्ताव पर विचार करके अपने प्रस्ताव से हमको अवगत कराएँगे और अगर उनको कोई नया प्रस्ताव ध्यान में आता है तो उस प्रस्ताव से भी अवगत कराएँगे और जब वो अवगत कराएँगे तो हम जरूर बात करेंगे। सरकार पूरे खुले मन से व्यापक दृष्टिकोण के आधार पर किसानों के प्रति संवेदनशीलता से विचार करने की पक्षधर है और ये हमने पिछले दो महीने के दौरान दिखाया भी है। जहाँ तक 26 जनवरी के उनके कार्यक्रम का सवाल है तो मैं तो हमेशा से ही उनको आग्रह करता रहा हूँ और आज भी मैं आपके माध्यम से सभी किसानों को, यूनियंस को यह आग्रह करना चाहता हूँ कि 26 जनवरी हमारा गणतंत्र दिवस का राष्ट्रीय त्यौहार है। इस त्यौहार को सारी दुनिया में देखा जाता है और हम जब आंदोलन पर हैं तो आंदोलन करने के लिए हमारे पास तीन सौ पैंसठ दिन हैं। हम अपनी रैली की ताकत किसी भी दिन दिखा सकते हैं। इस दिन, इस ताकत को दिखाने के लिए, आंदोलन करने के लिए 26 जनवरी का दिन उपयुक्त नहीं है। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस की गरिमा का हमेशा हर एक व्यक्ति ने ख्याल रखना चाहिए और मैं उनसे आग्रह करता हूँ कि वो 26 जनवरी को जो आंदोलन की उनकी मानसिकता है उसको वो त्यागें और कोई और दिन निश्चित करें। लेकिन लोकतंत्र में आंदोलन करना किसान यूनियन का या बाकी सब यूनियंस का अपना एक अधिकार है, तो सीमा में रहकर आंदोलन तो कर सकते हैं, इसलिए उनको आंदोलन करने से किसी ने रोका भी नहीं है। लेकिन मेरा आग्रह है कि 26 जनवरी के अतिरिक्त अगर कोई और दिन तय करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर वो 26 जनवरी को भी करेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार से आंदोलन को अनुशासित बनाए रखने में किसान यूनियंस ने अपनी भूमिका का निर्वाह किया है, तो 26 तारीख के आंदोलन भी अनुशासित तरीके से और गरिमा को रखते हुए होगा, ऐसा मुझे लगता है।
अंदर से ही सरकार के सूत्रों की आवाजें हैं, आप तक भी पहुँच रही होंगी कि सरकार को यह डर है कि कहीं 26 जनवरी को परेड के लिए परमिशन मिल गई, अंदर आ गए तो फिर वापस नहीं जाएँगे, और वापस नहीं जाएँगे तो जिस चीज को दो महीने से सरकार टालने में कायम रही थी वो चीज टल नहीं पाएगी, अव्यवस्था फैलेगी दिल्ली में। क्या ऐसा डर है सरकार को?
मैं समझता हूँ कि सरकार भी ये मानती है, पुलिस भी ये मानती है और किसान भी इस बात को जानते हैं, क्योंकि किसान मुख्य रूप से पंजाब और हरियाणा के हैं। पंजाब और हरियाणा आधा दिल्ली में ही रहता है, वो भी नागरिक हैं। और आंदोलन करते समय हर व्यक्ति को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब मैं अपने आंदोलन के अधिकार का प्रयोग कर रहा हूँ तो दूसरे लोगों के नागरिक होने के जो अधिकार हैं वो कहीं प्रभावित न हो। तो मुझे लगता है कि यूनियंस भी समझदार हैं, किसान भी समझदार हैं और समझदारी से दिन में निकलेगा।
आप उनके प्रस्ताव का वेट कर रहे हैं। आपने कहा हम उनके प्रस्ताव का वेट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम दो महीने में 200 बार ये बात कह चुके हैं कि कानून वापस लो, यही हमारा प्रस्ताव है। अगर यही स्थिति रहती है तो फिर क्या?
नहीं, मैं समझता हूँ, देखिए दरअसल क्या है कि कोई भी कानून पूरा खराब नहीं होता और कानून को रिपील करना ये डिमांड उचित नहीं है। हमने कहा है कि किसानों को कानून के जिन प्रावधान पर आपत्ति है वो प्रावधान बार चर्चा करें, चिन्हित करें, आपत्ति प्रस्तुत करें, सरकार उस पर विचार भी करेगी और उसका निराकरण भी करेगी।
डेढ़ साल आपने कहा हम निलंबित करने का प्रस्ताव देते हैं, क्या सरकार इस पर अभी भी कायम है?
स्वाभाविक रूप से अगर यूनियंस इसको मानकर और सरकार को प्रस्ताव देती हैं तो जो सरकार ने कहा है वो सरकार उस पर अभी भी स्थिर है।
अगर आप डेढ़ साल कानून को निलंबित करने पर राजी हैं, उनकी पसंद के सारे बदलाव करने पर राजी हैं, जैसा आपने खुद अभी कहा, तो फिर रद्द क्यों नहीं कर देते? नए सिरे से कानून क्यों नहीं ले आते? आपकी बात भी रह जाएगी, उनकी बात भी रह जाएगी, नया कानून भी आ जाएगा और उनकी।
देखिए, दरअसल क्या है कि इस प्रकार की स्थिति किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। चूंकि kisan andolan पर बैठे हुए हैं और किसान का मान सम्मान का सवाल है, सरकार की कोई जिद नहीं है, सरकार का कोई ईगो नहीं है, सरकार किसानों के लिए है और किसानों के हित में काम करना चाहती है, इसलिए कहीं किसानों की बात मानने की आवश्यकता पड़ती है तो हम बात मानने के लिए तैयार हैं। और इसलिए डेढ़ साल का भी समय दिया है कि भाई कानून के सभी पक्षों पर आप सब कमेटी में रहकर विचार कर लो और फिर कमेटी जो रिकमेंडेशन करेगी वो सरकार करेगी।
लेकिन कमेटी को लेकर भी तो सवाल खड़े हो गए ना। अगर सुप्रीम कोर्ट ही कह देगा सरकार से, या वो कमेटी ही कह देगी कि ठीक है कानून रद्द कर दीजिए, तब तब भी तो रद्द करने पड़ेंगे सरकार।
नहीं, देखिए, कमेटी जब कहेगी वो उस समय सरकार विचार करेगी कमेटी की जो रिकमेंडेशन है, लेकिन आज सामान्य तौर पर ऐसा नहीं मान के चलना चाहिए, क्योंकि जब सब बारीकी से विचार करेंगे तो हो सकता है समय रहते अनेक मुद्दों पर सहमति बन जाए।
गेंद अभी कृषि मंत्री के पाले में ही है या गृह मंत्री के पाले में चली गई है कि अब मामला बातचीत से हटके लॉ एंड ऑर्डर पे आ गया है, तो आप देखिए, हमने तो जितना करना था कर लिया।
नहीं, मैं नहीं, मैं समझता हूं कि कुल मिला के कृषि मंत्रालय और किसानों के बीच में चर्चा अभी एक तौर से स्थगित हुई है और जब किसान विचार करके कोई प्रस्ताव देंगे तो इस पर बातचीत निश्चित रूप से की जा सकती है और मुझे आशा है कि कोई ना कोई समाधान तो आने वाले कल में निकलेगा ही।
आपको लगता है राजनीतिक तौर पर पंजाब में, हरियाणा में आगे चुनाव भी होंगे, इस चीज का आपको नुकसान होगा? आपके पार्टनर्स तो काफी घबराए हुए घूम भी रहे।
देखिए, दरअसल क्या है कि हर चीज को वोट से तौलना, ये मानसिकता है, इसी मानसिकता के कारण देश को बड़ा नुकसान हुआ एक लंबे कालखंड में। प्रधानमंत्री मोदी जी एक ऐसे नेता हैं जो वोट की परवाह किए बिना देश हित के लिए निर्णय करते हैं। पिछले दिनों आप सबने देखा कि जब दूसरी बार मोदी जी प्रधानमंत्री बने तो सरकार बनी बनी थी। धारा 370 को समाप्त करने का विषय हमारे विचार के और हमारे विचार और राजनीतिक यात्रा के गर्भ में वह उन्नीस सौ तिरपन से है।
तो हम चाहते तो उसको वोट का विषय समझते तो चार साल इंतजार करके कार्यकाल के चौथे साल में हम धारा 370 को समाप्त करते। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने इस बात की परवाह नहीं की कि भाई इस विषय को वोट से तोलना है, और उन्होंने धारा 370 को पहले छह महीने में समाप्त करने का निर्णय किया। वो निर्णय हो भी गया। आज कश्मीर में अच्छी स्थिति है और स्थिति दिनों दिन आगे बढ़ रही है। लोकतंत्र एक तौर से वहाँ स्थापित हो गया है। वर्षों बाद पंचायत के चुनाव हुए हैं, फंड्स का ठीक प्रकार से उपयोग हो रहा है, आतंकवाद पर पूरी तरह नियंत्रण हुआ है। और इसलिए जब कृषि सुधार बिल की बात आई तो ये बिल बहुत पहले आ जाना चाहिए थे। यूपीए वन में भी, यूपीए टू में भी लगातार इस बात की कोशिश होती रही कि कृषि के क्षेत्र में रिफॉर्म हो। स्वामीनाथन साहब ने अपना रिकमेंडेशन दिया, उन्होंने भी इस बात का आग्रह किया। नेशनल फार्मर कमीशन ने अपना रिकमेंडेशन दिया तो उन्होंने भी इस बात को पर बल दिया। श्वेतकारी संगठन के नेता शरद जोशी जैसे बड़े-बड़े लोग थे, उन सब ने इस बात पर बल दिया कि रिफॉर्म होना चाहिए। मनमोहन सिंह जी, शरद पवार साहब, ये सब लोग भी रिफॉर्म चाहते थे, लेकिन उस समय वो नहीं हो पाए। नरेंद्र मोदी जी ने जब रिफॉर्म करने का सोचा तो उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की कि इससे वोट का क्या नुकसान होगा। उनके प्राथमिकता थी कि इससे देश का भला होगा, इसके किसान की माली हालत सुधरेगी, कृषि के क्षेत्र का योगदान जीडीपी में ज्यादा बढ़ेगा, कृषक की माली हालत सुधरेगी, हमारे कृषि उत्पाद जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा निर्यात हो सकेंगे, जिसका, जिसके कारण अधिक दाम किसान को मिल सकेगा। और खेती के क्षेत्र में जो हमारी ताकत है उस ताकत को इन रिफॉर्म के माध्यम से हम और बढ़ा सकेंगे। हम यह जानते हैं और मोदी जी भी इस बात को भलीभांति जानते थे कि जब इस अच्छे काम को करना जाएँगे तो कहीं ना कहीं से तो विरोध आएगा ही। तो स्वाभाविक रूप से जब भी कोई परिवर्तन होता है तो इस प्रकार की बाधाएँ आती हैं। ये मैं इसको अस्वाभाविक नहीं मानता, ये स्वाभाविक ही है और मुझे लगता है वक्त के रहते इस की दिशा ठीक हो पाएगी, ऐसा मैं मानता हूँ।
आप कह रहे हैं कि वोट को ध्यान में नहीं रखते बड़े फैसले करते समय। जिस देश में चुनाव के दौरान कोरोना जैसी महामारी का वैक्सीन फ्री देने का वादा किया जाता हो राजनीतिक पार्टी के द्वारा, वहाँ कृषि सुधार वोट का मुद्दा नहीं होगा, क्या ये कहना जायज है? और दूसरा, आपके पार्टनर हरियाणा में वो परेशान है, आप तक भी ये बात आती होगी जब वो तस्वीरें आपको दिखती होंगी, मिलते हैं गृह मंत्री से जाके, प्रधानमंत्री से जाके, और लगातार उन पर भी दबाव रहता है जवाबदेही का, क्योंकि वो किसानों के बीच में काम करने वाली पार्टी कहे जाते हैं।
तो इस बात को क्या आप नकार के चल सकते हैं कि ये जो घमासान हो रहा है आपके और किसान संगठनों के बीच में, उसका हरियाणा पंजाब में आपको नुकसान नहीं होगा?
नहीं नहीं, देखिए, जब चुनाव होगा तब चुनाव लड़ेंगे और चुनाव भारतीय जनता पार्टी लड़ेगी, हमारे जो एलाइज हैं उनके साथ मिलकर लड़ेंगे, लेकिन आज चुनाव जैसी स्थिति नहीं है। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं कि वोट की दृष्टि से भी अगर हम आकलन करें तो हमारे ध्यान में आएगा कि जब से kisan andolan शुरू हुआ है तब से देश में अनेक स्थानों पर चुनाव हो गए। लोग ऐसा मानते हैं कि सब जगह किसान परेशान हैं, लेकिन इसी आंदोलन के चलते हुए बिहार का चुनाव हुआ, बिहार में एपीएमसी नहीं है, आंदोलन में बहुत दुआई दी जाती है कि बिहार में किसान परेशान है, तो कि, जो किसान है वो वोटर भी तो है, तो वहां तो एनडीए की सरकार बन गई, आंदोलन का कोई असर नहीं हुआ। जहां पर आंदोलन चल रहा है उसके बगल में राजस्थान लगा हुआ है, वहां ग्रामीण क्षेत्र के स्थानीय संस्थाओं के चुनाव हुए, वहां भारतीय जनता पार्टी ग्रामीण क्षेत्र के चुनाव में बहुत अच्छे से जीती, तो वहां कोई फर्क नहीं पड़ा। तो किसान भी तो मतदाता है और देश भर के किसान संगठन, किसान, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, तमिलनाडु हो, कर्नाटक हो, मध्य प्रदेश हो, सब तरफ का किसान इस आंदोलन को बहुत अच्छे से नहीं ले रहा है। उन सब की मान्यता है कि ये कृषि रिफॉर्म जो हुए हैं इससे किसान के जीवन स्तर में बदलाव आएगा, यह देश के लिए फायदेमंद है।
लेकिन वो रिफॉर्म वो रहे कहाँ जो आप लेके आए थे? वो रिफॉर्म वो रहे कहाँ जो आप लेके आए थे? क्योंकि आप एक तस्वीर लेके आए, उसमें किसान संगठनों ने कहा कि हमें ये वाला कोना पसंद नहीं है, इसको काट दीजिए। आपने कहा ठीक है। उन्होंने कहा नहीं, ये चेहरे पे ये जो नाक आपने लगाई ये पसंद नहीं, इसको काट दीजिए। ये कान आप हमको पसंद नहीं आ रहा, ये काट दीजिए। आप तैयार होते चले गए। वो असल तस्वीर तो वो रही नहीं जो आप लेके आए थे। और जब वो पूरी तरह बदल ही गई तो उसको नए सिरे से बनाने में क्या आपत्ति?
देखिए दरअसल नहीं, देखिए दरअसल क्या है, अभी कोई भी चीज मान ली गई ऐसा नहीं मानना चाहिए। उन्होंने जो बात कही उस पर हमने अपना प्रस्ताव दिया कि हम पूरे खुले मन से उस पर विचार करने को तैयार हैं।
यानी कि जब वो कहते हैं कि सरकार झुंझुना दे रही है तो आप उस बात को स्वीकार कर रहे हैं।
जब नहीं, झुंझुना नहीं दे रही, संशोधन किसी भी विषय पर चर्चा करके हो तो वो झुंझुना थोड़े होता है, वो तो एक सरकार का निर्णय है, वो सर, वो निर्णय भी लोकसभा और राज्यसभा में ही जाके होगा। तो इसलिए जो उसको झुंझुना कहते हैं तो मैं समझता हूं कि वो अच्छे भाव से नहीं कहते। आ, सरकार ने जब जब चर्चा की है और जिस जिस बिंदु पर चर्चा की है वो इसलिए उनके समक्ष रखी है कि भाई आप आइए, इसमें क्या तकलीफ है उसको हम लोग बैठते हैं और बैठने के बाद हम भाषा तैयार करेंगे, कानून की मंशा, आपकी मंशा, और उसमें से किसान का हित क्या हो सकता है उस पर अपन मिलकर निर्णय करेंगे।
यानी कि अगर समझौता नहीं होता किसान संगठनों के साथ तो आपने जो बदलाव प्रस्तावित किए थे वो बदलाव नहीं होंगे, फिर वो खत्म हो जाएंगे, कानून वैसे का वैसा रहेगा।
नहीं नहीं, अब अभी सामान्य तौर पर कानून तो सुप्रीम कोर्ट ने स्थगित कर दिया है, तो इसलिए आज की स्थिति में कानून का क्रियान्वयन नहीं हो रहा है और हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च संस्था है, उसका निर्णय सबके लिए मान्य है। तो इसलिए आज तो वो कानून का मतलब क्रियान्वयन हो ही नहीं रहा है। अब जब इन लोगों से बातचीत होगी और किसी रास्ते पर पहुंचेंगे तो फिर रास्ता जो तय होगा उस पर चलेंगे।
आप कहते हैं कि सरकार का अहंकार नहीं है, कोई ईगो नहीं है, यानी कि किसान संगठनों की तरफ से ईगो है। किसान संगठन कहते हैं कि हमारा कोई ईगो नहीं है, सरकार की तरफ से ईगो है, इसलिए बात अड़ जाती है। तो कहीं कोई ऐसी एक बीच का रास्ता, कोई ऐसा बीच की व्यवस्था निकालने की कोशिश नहीं हो सकती? क्योंकि आपको जो कमेटी सुप्रीम कोर्ट ने दी उस पर भी किसानों ने ऐतराज कर दिया कि ये सब तो सारे के सारे पक्ष के ही हैं लोग।
नहीं, मैं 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 वही आपके माध्यम से किसानों को भी निवेदन करना चाहता हूँ और देश को भी अवगत कराना चाहता हूँ। यहाँ जो kisan andolan पर बैठे हैं उनकी कोई भी संख्या आंक सकता है, मतलब कुल मिला के वो लोग जब आंकते हैं तो बोलते हैं पचास साठ हजार हैं, सत्तर हजार हैं, दूसरे लोग आकलन करते हैं तो कोई पच्चीस तीस हजार बताता है। देश में साढ़े चौदह करोड़ किसान हैं और भारत सरकार जब कोई कानून बनाती है तो वो चौदह करोड़ किसानों को दृष्टिगत रखते हुए बनाती है। हजारों किसान संगठन हैं, ऐसे करोड़ों लोग इन कानूनों के समर्थन में खड़े हुए हैं, इन कानूनों को वो अच्छा मानते हैं। तो ऐसी स्थिति में कुल मिला के सरकार के अहंकार का तो सवाल नहीं होता, सरकार की तो प्रतिबद्धता और जवाबदेही है। इन किसानों के प्रति भी है जो आंदोलन में बैठे हैं, जो आंदोलन में नहीं बैठे उन किसानों के प्रति भी है। और इसलिए सरकार के किसी युगों का सवाल तो इसलिए नहीं कह सकते कि अगर सरकार का अहंकार होता और सरकार कहीं भी अपने निर्णय से इधर उधर नहीं होती तो हम एक के बाद अनेक प्रस्ताव उनको देते क्यों?
एमएसपी पर वो आपसे भरोसा मांग रहे थे, आपने कहा हम लिखित में भरोसा देने को तैयार हैं, लेकिन जब वो कहते हैं कि एमएसपी की गारंटी वाला कानून ले आइए तो सरकार गोल कर जाती है।
देखिए, कारण क्या है कि एमएसपी भारत सरकार का प्रशासनिक निर्णय है। लंबे समय से एमएसपी चल रहा है, भली प्रकार से चल रहा है। नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद एमएसपी को लागत पर 50 प्रतिशत मुनाफा जोड़कर घोषित करने का निर्णय किया गया। उसका लाभ पूरे देश के किसानों को आज मिल रहा है। एमएसपी पर खरीद का वॉल्यूम बढ़ाया गया। यूपीए के 10 साल देखें और नरेंद्र मोदी जी के 6 साल देखें तो मुझे लगता है शायद दोगुने से ज्यादा राशि की खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य पर नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने की है। पहले गेहूं और धान ही खरीदा जाता था, मोदी जी ने के आने के बाद अब दलहन और तिलहन की भी खरीद नेफेड के माध्यम से की जाती है। और एमएसपी और मजबूत हो और सुदृढ़ हो, सरकार इस दिशा में निरंतर विचार करती रहती है। और हमने उनको कहा था कि जो एमएसपी पर आप शंका खड़ी कर रहे हैं, ये शंका करने का कोई कारण नहीं है। एमएसपी जारी थी, है और आने वाले कल में भी रहेगी।
एमएसपी गारंटी का कानून लाने का कोई विचार नहीं है सरकार का, मतलब।
नहीं, मेरा कहना यह है ना कि कुल मिला के हर चीज कानून के माध्यम से ही हल नहीं होती। अगर एमएसपी प्रशासकीय निर्णय के आधार पर अच्छा चल रहा है तो मैं समझता हूं उससे कहीं कोई तकलीफ किसी को है ही नहीं।
मतलब कानून नहीं आएगा ना, ये बात साफ है, उनको बता दिया आप लोगों ने कि हम कानून नहीं लाएंगे इस पर।
नहीं नहीं, मैं, मैंने इसी मैंने इसीलिए उन्हें कहा कि भाई एमएसपी पर अगर विचार करना है तो हम लोग सामूहिक रूप से कोई टीम बना सकते हैं, उस वो टीम एमएसपी के विभिन्न पक्षों पर विचार करे और फिर वो रिकमेंड करे सरकार को कि भाई आ, किसान को अधिक लाभ और कैसे हो सकता है, फिर उस रिकमेंडेशन पर सरकार विचार करेगी।
सरकार के भीतर विचार हो रहा है 26 तारीख के कार्यक्रम को लेकर, क्या करें क्या ना करें, करने दें ना करने दें।
नहीं नहीं, 26 तारीख का जो आंदोलन है उस मामले में जो संबंधित संस्थाएं भारत सरकार की और दिल्ली सरकार की हैं वो अपना बातचीत करेंगी और वो उनकी बातचीत मैं समझता हूँ चल भी रही है।
किसान संगठन कह रहे हैं, हम तो खुद ही कह रहे हैं कि गणतंत्र दिवस सबका होता है, सरकार के मंत्री हमको बुलाते रहे चर्चा के लिए, आ जाएं हमारे साथ, हम भी तिरंगा लेके चलेंगे, वो भी चलें।
नहीं नहीं, 26 जनवरी का त्यौहार गणतंत्र दिवस का त्यौहार है, उसकी अपनी मर्यादा है। उस दिन मैं फिर कहूंगा कि आंदोलन नहीं होना चाहिए, लेकिन वो फिर भी करते हैं तो अनुशासन बनाए रखें, कोई घटना दुर्घटना ना हो, इसकी जवाबदारी किसानों को लेनी चाहिए। और मैं समझता हूं कि बाकी सब लोग अपने अपने स्थान पर 26 जनवरी का त्यौहार मनाएं। मैं उनको अपनी ओर से बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं और किसानों को यह भी कहना चाहता हूं कि नए कृषि सुधार बिल के माध्यम से जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि किसानों की जमीन चली जाएगी, इससे बड़ा सफेद झूठ आज के समय में धरती पर विद्यमान नहीं है।
लेकिन तोमर जी, इतनी मजबूत सरकार हो केंद्र में और उसके बावजूद वो समझाने में नाकाम रहे, और जो विपक्ष जिसके ऊपर आरोप लगातार आपकी सरकार लगा रही है कि इन्होंने भ्रम फैला दिया, वो भ्रम फैलाने में कामयाब हो जाए, तो ये भी तो सरकार के लिए कोई बहुत अच्छा संकेत नहीं है।
नहीं नहीं, मैं समझता हूं कई बार ऐसी परिस्थितियां रोहित जी होती हैं और नकारात्मक चीज ज्यादा तेजी के साथ चल जाती है और मैं समझता हूं कि जो परिस्थिति है वो देश के लिए बिल्कुल भी इस समय उपयुक्त नहीं है। कृषि सुधार बिल यह किसान के जीवन स्तर में बदलाव लाने वाले हैं और खेती को समृद्धि का सौदा बनाने वाले हैं। इसलिए मैं फिर कहूंगा आंदोलनकारी किसानों को कि देश के करोड़ों करोड़ किसान जो इनके बिल के समर्थन में खड़े हैं, उनके समर्थन को वो देखें और अपने निर्णय पर पुनर्विचार करें, सरकार को निर्णय से अवगत कराएं। सरकार खुले मन से उनके साथ चर्चा के लिए तैयार है।
11 एपिसोड में तो आजकल वेब सीरीज खत्म हो जाती है। सीजन 2 की तारीख आप देंगे कि किसानों से ही वेट करेंगे कि ये दे दें?
नहीं, मैं समझता हूं कि वो लोग विचार कर रहे हैं। हम लोगों की परसों जो बातचीत हुई थी, उन्होंने कल का दिन है तो अभी विचार विमर्श चल रहा होगा।
हम्म।
विचार विमर्श के बाद जब वो हमको अवगत कराएंगे तो निश्चित रूप से हम बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। हमने उस दिन भी कहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद नरेंद्र सिंह तोमर जी, आज तक पर आने के लिए, हमसे बात करने के लिए। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर दो चीजों पर साफ हैं, एमएसपी पर कानून लाने का फिलहाल कम से कम सरकार का कोई इरादा नहीं, लेकिन विचार करने के लिए सरकार का मंच खुला है, वो उसके लिए आमंत्रित कर रहे हैं। और दूसरा कि अब गेंद किसानों के पाले में है, बातचीत किसानों की तरफ से प्रस्ताव आएगा तब आगे बढ़ेगी और सरकार इसका इंतजार कर रही है।